सो गाइस, अगर आप लोग ओप्पो के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और ओप्पो के डिवाइस में अगर आप लोगों को ऑटोमेटिक स्क्रीन टच की प्रॉब्लम आ रही है, आप लोग अपने फ़ोन में कहीं पर टच नहीं करते फिर भी ऑटोमेटिक आप लोग के फ़ोन में टच हो जाता है, तो फ़िलहाल हमने ये प्रॉब्लम्स को फेस किया, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है। रिसेंटली हमने अपने फ़ोन को अपडेट किया और अपडेट करने के बाद देखा कि काफ़ी सारे बग थे। बग की वजह से हमें इस टाइप की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा फेस करने को मिली। ओके, तो आप लोग को सिंपल करना क्या पड़ेगा, आप लोग अपने फ़ोन के अपडेट पे जाइएगा और जैसे जो आप लोग का ऑफिशियल अपडेट हुआ है वर्जन का, उसके बाद आप लोग को फिर से चेक करना है कि कोई सिक्योरिटी का अपडेट तो नहीं आया है, क्योंकि जब हमने अपने फ़ोन में सिक्योरिटी का अपडेट किया बाद में, उसके बाद हमारी प्रॉब्लम जो है फिक्स हो गई। तो अधिकतर केसेस में हमने ये नोटिस किया कि जो प्रॉब्लम आ रही है वो सॉफ्टवेयर की वजह से आ रही है। तो आप लोग अपने फ़ोन को अपडेट करेंगे तो आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स होने के काफ़ी ज़्यादा चांस यहाँ पे बन जाते हैं। ठीक है, ये हो गया आप लोग का पहला सॉल्यूशन। अगर आप लोग के फ़ोन में आ, मतलब पहले से इस टाइप की दिक्कत आ रही है, अपडेट से पहले से दिक्कत आ रही है आप लोग के, तो आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे। देन आप लोग को क्लिक करना होगा सिस्टम सेटिंग्स पे। आप लोग के फ़ोन में अगर एडिशनल सेटिंग्स होगा उस पर क्लिक करना है। देन आप लोग को एकदम बॉटम में मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना होगा। देन आप लोग को रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना होगा और आप लोग को अपने फ़ोन की आल सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। आल सेटिंग्स को रीसेट करने से क्या होगा, अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आप लोगों को इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही कि ऑटोमेटिक ही टच हो जा रहा है, तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.